Hello and welcome friends. ब्याज के ऊपर ब्याज कैलकुलेट करना यानी compound interest कैलकुलेट करना। सिंपल इंटरेस्ट तो आसानी के साथ कैलकुलेट कर सकते हैं आप, लेकिन compound interest कैलकुलेट करने में python में परेशानी होती है। तो चलिए आज का ये प्रोग्राम compound interest का ही है। होता क्या है compound interest? जैसे सपोज कीजिए कि किसी व्यक्ति से आदमी किसी ने कर्जा ले लिया, जैसे मान लीजिए आपने कर्जा ले लिया या मैंने कर्जा ले लिया, सौ रुपए कर्ज लिया मैंने, ठीक है। तो अब सौ रुपए कर्ज लिया तो उसने कहा कि दस प्रतिशत का ब्याज लूंगा, मासिक नहीं एक साल में लूंगा, ठीक है। तो सौ रुपए पर जो एक साल में ब्याज आएगा वो आएगा दस रुपए, यानी कुल मिलाकर के मूलधन के साथ प्रिंसिपल अमाउंट के साथ अगर उसे मैं एक साल में ब्याज रिटर्न कर देता हूं तो कुल मिला के हमें एक सौ दस रुपए देने होंगे, ठीक है। कितने देने होंगे? एक सौ दस रुपए, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका प्रिंस सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। क्या हो जाएगा? सिंपल इंटरेस्ट हो जाएगा। या लिख देता हूं सिंपल इंटरेस्ट, ओके। लेकिन हमें बात करनी है आज compound interest की। किसकी बात करनी है? compound interest की। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इससे। अब मान लीजिए compound interest की जैसे ही बात आएगी तो फिर मान लीजिए इसी को आपने आगे बढ़ा दिया, ठीक है, एक साल के लिए और आगे बढ़ा दिया, ठीक है। उसको ब्याज, जैसे अगर आपने ब्याज का भुगतान नहीं किया टाइम पर तो उसने कहा कि हम ले लेंगे compound interest. तो what is the meaning of compound interest की एक साल में सौ रुपए पे दस रुपए ब्याज लगा, आपने वो ब्याज रिटर्न नहीं किया टाइम से, तो क्या करेगा वो दस रुपए जो ब्याज बनेगा ना उस पर भी दस प्रतिशत का ब्याज लगा देगा, यानी कि दस रुपए पर दस प्रतिशत एक रुपए ब्याज एक्स्ट्रा हो जाएगा। और जब आप दो साल में फाइनली उसे ब्याज चुकाएंगे तो कुल मिलाकर आपको एक सौ इक्कीस रुपए चुकाने पड़ेंगे। ये होता है compound interest. तो इसके लिए हम प्रोग्राम कैसे लिखेंगे? प्रोग्राम भी लिखना बड़ा आसान है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर डेफ कीवर्ड का यूज करूंगा python में, और यहाँ पर एक बना लेता हूं कंपाउंड और यहाँ पे अंडरस्कोर इंटरेस्ट, ठीक है। तो compound interest कर लिया है हमने, और अब यहां पर प्रिंसिपल नाम से एक बनाता हूं, तो प्रिंसिपल यानी मुख्य, ठीक है। तो ये कर दिया हमने, और एक रेट बना लेता हूं, रेट, तो यहां रेट भी कर दिया। और अब टाइम की बात करेंगे तो यहां टाइम भी कर दिया। अब इसको क्लोज कर देता हूं। क्लोज करने के बाद कोलन लगा देता हूं, एंटर प्रेस करता हूं। अब यहां पर रिजल्ट की बात करेंगे तो यहां रिजल्ट ले लिया हमने, ठीक है। और is equal to principal कर देता हूं, प्रिंसिपल, ठीक है, इनटू। अब यहां पर एक पाव फंक्शन का यूज करूंगा। आपको याद होगा C language में हमने पाव फंक्शन का यूज करना सीखा था, पावर कैलकुलेट करके देता है। यहां पे करता हूं वन, ये आई नहीं है, ये वन है, वन प्लस रेट, ठीक है, ये कर दिया हमने और यहां पर अपॉन का साइन लगाया और एंटर प्रेस किया, नीचे हमें लिखना है हंड्रेड, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको आएगी इंडेंटेशन की एरर, तो उससे बचने के लिए आप यहीं पर लगा लीजिए हंड्रेड और यहां पे कॉमा दीजिए और फिर एक टाइम नाम से भी आ, हम करेंगे तो ये टाइम भी कर दिया है और ये दोनों ब्रैकेट कर दिया क्लोज। इसको क्लोज करने के बाद एंटर प्रेस करके नीचे आएंगे, जैसे ही नीचे आएंगे तो फिर यहाँ पे रिटर्न रिजल्ट देना है हमें, यहाँ पे क्या देंगे, रिटर्न रिजल्ट, तो रिजल्ट को ये रिटर्न करेगा। अब बात कर लेते हैं आगे। अब एक वेरिएबल p नाम से बनाया और ये फ्लोट टाइप का है, किस टाइप का है, फ्लोट टाइप का, और इसमें क्या देंगे हम, यहाँ पे देंगे एंटर the principal amount, ठीक है। डबल इन्वर्टेड कोट्स या सिंगल इन्वर्टेड कोट्स में आप दे सकते हैं एंटर the principal amount, ठीक है। यहां हम प्रिंसिपल अमाउंट डालेंगे, ठीक है। यूजर को स्क्रीन पे ये दिखाई पड़ेगा तो यूजर यहां प्रिंसिपल अमाउंट डालेगा, ठीक है। तो ये कर दिया हमने। अब यहाँ पे इनपुट फंक्शन भी लगेगा तो फ्लोट इनपुट होगा, यहाँ पे इनपुट छूट गया है तो यहाँ लिख दिया इनपुट, फ्लोट इनपुट, ठीक है। तो ये फ्लोट इनपुट करके और यहाँ से इस तरह से। अब इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ। फायदा क्या है कि हमें इसी तरह की इसी तरह का एक और डिफाइन करना है, इसी तरह का एक और वेरिएबल बनाना है। That's why यहीं पे मैं इसको कर लेता हूँ, एंटर प्रेस करके यहाँ आ जाता हूँ और यहाँ पे इसी को पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे अब हम रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करेंगे ना, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट की जब बात करेंगे तो यहाँ पे हमें देना होगा आर। तो एक वेरिएबल are नाम से बनाया और यहाँ पे क्या देंगे, एंटर the, ये अमाउंट भी हटा देता हूं, ये अमाउंट भी रहेगा नहीं, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, ये दे दिया हमने और इसको अब क्लोज किया और यहाँ पे इसे बंद किया, ठीक है। तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात हो गई। अब फिर बात कर लेते हैं टाइम की, ठीक है। तो यहाँ पे टी कर दिया, टी, ठीक है, और टी is equal to और यहाँ पे कर देंगे फ्लोट, ठीक है, और यहाँ पे इनपुट, ठीक है, फ्लोट इनपुट। और अब यहाँ पे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में यहाँ पे क्या देंगे, एंटर the time, ठीक है। तो हम देंगे enter the time in year, year में देंगे टाइम, मंथ में नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे कर दिया enter the time in year और अब इसको क्लोज कर दीजिए, बस ये हो गया हमारा काम। अब इसको डिफाइन करना है ये काम कैसे करेगा, तो यहाँ amount is equal to compound ठीक है, इंटरेस्ट अंडरस्कोर करके बनाया था ना, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अंडरस्कोर करके जो बनाया है इंटरेस्ट, ठीक है। और compound interest जो है, और फिर ब्रैकेट ओपन करेंगे P comma R comma T, यही तो तीनों बनाया था हमने, तो ये ले लिया हमने। और फिर interest is equal to amount minus P, यही करना है हमें, ठीक है। Interest is equal to amount minus P, ठीक है, ये कर दिया हमने। और एंटर प्रेस करेंगे और यहां पे करेंगे प्रिंट, और यहां पे देंगे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा या डबल इन्वर्टेड कॉमा, कुछ भी लगा सकते हैं। चलिए डबल लगा लेते हैं। यहां पे देंगे हम कंपाउंड अमाउंट, ठीक है, तो यहां लिखा कंपाउंड अमाउंट is, अब जो भी होगा वो यहां पे, तो यहां पे हम कर देते हैं परसेंट का साइन लगाते हैं पहले, ठीक है। तो यहां लगा दिया परसेंट और यहां डॉट लगा करके और फिर यहां दे देंगे टू एफ, ठीक है, यहां टू एफ, एफ इसलिए कि फ्लोट है तो that's why to F कर रहा हूं, ठीक है। ये कर दिया टू एफ और फिर इसके बाद इसको क्लोज करेंगे और क्लोज करके फिर यहां पे चूंकि अमाउंट है तो यहां पे अमाउंट कर देता हूं, ठीक है। ये कर दिया हमने और इसे क्लोज कर दिया। क्लोज करने के बाद फिर एंटर प्रेस करके नीचे आएंगे। अब हमें क्या देना है, वापस से प्रिंट देना है, तो यहां लिख लेता हूं प्रिंट, ठीक है। और प्रिंट लिखने के बाद फिर यहां पे देना है कंपाउंड, ये कर दिया हमने, और फिर यहां पे इंटरेस्ट, ठीक है, तो परसेंट इंटरेस्ट, थोड़ा एक गैप दे देंगे इसमें भी। तो ये हो गया हमारा। अब इसको सेव करता हूं, C I dot P Y, P Y लगाना जरूरी, python के फाइल की एक्सटेंशन होती है। इसे सेव कर लिया हमने। अब इसको रन करवाने की बारी, इसको रन करवाया और यहाँ पे डबल ब्रैकेट होगा, ये छूट गया है डबल ब्रैकेट, यहाँ पे लगाएंगे। तो ये इस तरीके से पाव एक फंक्शन है, इसके बाद ब्रैकेट भी स्टार्ट करेंगे तो ये हो गया हमारा काम। अब ये यहाँ से रन कर जाएगा हमारा प्रोग्राम, और यहाँ पे भी ब्रैकेट क्लोज नहीं किया तो ये क्लोज कर लीजिए, बस ये हो जाएगा हमारा। और अब रन करवाएंगे तो ये आ गया। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है एंटर the principal amount. तो यहाँ पे पहले सौ रुपए लेके दिखाता हूँ। तो ये सौ रुपए प्रिंसिपल अमाउंट हमने लिखा और इस पे दस प्रतिशत का ब्याज लगाया। तो जैसे ही दस प्रतिशत का ब्याज लगाएंगे तो आपको पता है कि सौ रुपए का दस परसेंट कितना होता है, दस रुपए होता है।
अब एक साल के लिए, तो एक साल के लिए एक सौ दस रुपए आ गया ना, ये क्लियर है। तो ये हो गया आपका सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। लेकिन हमने तो प्रोग्राम बनाया है compound interest के लिए, तो चिंता मत कीजिए, compound interest ही कैलकुलेट करेगा ये। तो अब क्या करता हूं, इसी चीज को सौ रुपए ही किसी से आपने कर्जा लिया या मैंने कर्जा लिया और ये जो है दस ही प्रतिशत का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया और दो साल के लिए इसको कंटिन्यू कर दिया, एक साल के लिए नहीं दो साल के लिए। तो ये देखिए एक सौ बीस रुपए की जगह एक सौ इक्कीस रुपए आना शुरू हो गया, ठीक है। तो एक सौ इक्कीस रुपए का क्या मतलब है? एक सौ इक्कीस रुपए का मतलब ये है कि अगर दो साल में आप ये पैसा रिटर्न करते हैं, सौ रुपया जो आपने लिया था ब्याज पर दस प्रतिशत की दर से, तो एक रुपए compound interest के रूप में आपको देना पड़ेगा। अगर आप सिंपल इंटरेस्ट की बात करते हैं तो आपको एक सौ दस रुपए एक साल में, तो एक सौ बीस रुपए दूसरे साल में देना पड़ता। लेकिन ये जो एक रुपए बढ़ रहा है ये compound interest का बढ़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ कंपाउंड अमाउंट की जगह compound interest भी लिख सकते हैं। यहाँ पे जो है ना आप कर लिख दीजिए compound interest, तो ये इंटरेस्ट लिख करके आएगा। यहां पर इसको सेव कर लेता हूं और अब इसको रन करवाता हूं। तो यहां से रन करवाया हमने। अब यहां पर मैं क्या करता हूं, एक लाख रुपए की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एक लाख रुपए पर दस प्रतिशत का ब्याज लगा, तो एक साल में कितना रुपए आया, यहां पे देख सकते हैं एक साल में आया आपका दस हजार रुपए, देख सकते हैं, क्लियर है। अब इसी को दो साल कर देता हूं, ठीक है। तो एक साल में दस हजार तो दो साल में बीस हजार आना चाहिए, लेकिन यहां पे आप देखिए क्या आएगा। तो यहां पे करता हूं एक लाख रुपए, ठीक है, एक लाख रुपए किया दस प्रतिशत और ईयर अब दो साल कर देता हूं। तो यहां पे देख सकते हैं कितना ब्याज आ रहा है, इक्कीस हजार रुपए, एक हजार रुपए ज्यादा हो जा रहा है, यानी कि इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट बन रहा है, वो कहलाता है compound interest. तो उम्मीद करता हूं कि ये बात आपके समझ में आ गई होगी कि compound interest कैसे कैलकुलेट होगा, python में प्रोग्राम कैसे लिखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.